हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल shades of kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए FISH FRY की बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी Recipe लेकर के आई हूँ। तो चलिए आइए Recipe स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ फ़िश के हैवी फ्लेश वाले चार पीसेस लिए हैं। इनको सबसे पहले हम मैरिनेट करेंगे। सबसे पहले हम इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। इसके बाद आधा चम्मच करीब राई, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच पिसी लाल मिर्च, आधा चम्मच गरम मसाला और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर। इसी के साथ में थोड़ी सी कसूरी मेथी, कुटी हुई धनिया धनिया को मैंने कूट लिया था, खड़ी धनिया को, और साथ में चाट मसाला। चाट मसाला नहीं है तो आप अमचूर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। और इसी के साथ में एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। साथ ही मैंने इसमें रेड कलर दिया है। रेड कलर से इसका जो कलर है ना, बहुत ही बढ़िया आ जाता है। तो खाने वाला रेड कलर आप डालिएगा और इनको सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। इन सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद आपस में आप इसमें आधा नींबू का रस डालेंगे, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही जूसी और बहुत ही बढ़िया हो जाए। इन सबको आपस में मिक्स करके हम करीब इसको आधे घंटे के लिए फ्रिज में मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। आधे घंटे हो चुके हैं। अब हम इसमें अरारोट का एक चम्मच पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास अरारोट का पाउडर नहीं है तो आप चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। इससे इसकी क्रिस्पीनेस काफ़ी बढ़ जाती है। इनको दोनों तरफ ही हम कोटिंग कर लेंगे पाउडर से, जिससे कि दोनों ही साइड हमारे पीसेस जो है वो क्रिस्पी हो जाएँ। अब मैंने यहाँ पर कुछ ब्रेड के क्रम्स लिए हैं। ब्रेड क्रम्स मैंने नॉर्मल ब्राउन ब्रेड को मिक्सी में ग्राइंड कर लिया था और इसको हम अच्छे से दोनों तरफ लपेट लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे नई नई रेसिपीज़ की आपको नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहे।
इस तरह से हम दोनों तरफ़ ब्रेड क्रम्स को अच्छे से लगा लेंगे पीसेस में। ब्रेड क्रम्स से भी इसकी क्रिस्पीनेस बढ़ जाती है और ये पीसेस देखने में भी बहुत बढ़िया लगते हैं। ये देखिए हमारे सारे पीसेस रेडी हो गए हैं। अब इनको हम तेल में डीप फ्राई कर लेंगे। तेल यहाँ पे मैंने गरम कर लिया है और बिल्कुल धीमी आंच पे आप इसको फ्राई करिएगा, वरना ब्रेड क्रम्स तो पहले जल जाएँगे और आपकी फ़िश अंदर से उतनी पकेगी नहीं। ये देखिए फ़िश देखने में कितनी जूसी, बढ़िया, क्रिस्पी लग रही है और इसका टेस्ट भी बहुत बढ़िया है। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस डिश को ट्राई करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। Thank you friends.